हेलो दोस्तों, अभी तक हमने पढ़ा ओम्स लॉ के बारे में और रेजिस्टेंस के बारे में कि रेजिस्टेंस आपका क्या होता है। अब हम यहां पे आपका डिस्कस करेंगे कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड जो अभी आपने पिछले तीन चार लेक्चर्स में कंटिन्यूअस आपका पढ़ा है। तो अब देखो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम जब भी आप स्टार्ट करो, आपको जब भी स्क्रीन पे आपको प्रॉब्लम आपका क्वेश्चन नजर आएगा तो आप नोटबुक और पेन अपने साथ में लेके बैठिए, उसको पहले आप राइट कीजिए, मतलब नोटबुक में लिखिए, फिर उसका सॉल्यूशन कीजिए। अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो सॉल्यूशन आप यहां से चेक भी कर सकते हो कि इसका सॉल्यूशन क्या होगा। अगर आपका कोई भी वेरिएशन है तो आप मैच कर लीजिएगा उसको और कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपका आंसर क्या आया हर क्वेश्चन का आपका। तो आइए दोस्तों इस क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं आपका। तो देखो इसमें क्या कह रहा है आपका कि पोटेंशियल डिफरेंस, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है आपका, अप्लाइड वोल्टेज आप कह सकते हो बिटवीन टू पॉइंट्स। मान लीजिए दो पॉइंट्स हैं भाई आपके, एक पॉइंट आपका ए है और दूसरा पॉइंट आपका क्या है, बी है। इन दोनों पॉइंट्स के बीच में कह रहा है कि आपका क्या two points of a wire, यानी कि एक वायर है आपकी carrying two ampere current is point five volt, ठीक है। और इसके अंदर आपका क्या निकालना है, रेजिस्टेंस आपको निकालना है इन दोनों पॉइंट्स के बीच में। तो यहां पे अगर आपका दे रहा है कि वायर का आपका क्या है, रेजिस्टेंस है, तो हम यहां पे सीधा क्या ड्रॉ कर सकते हैं, एक रेजिस्टेंस ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। ये आपका हो गया रेजिस्टेंस। अब ये कहना चाह रहा है कि इस वायर के थ्रू आपका कितना एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है, टू एम्पियर का करंट आपका फ्लो कर रहा है। तो यहां पे कितना करंट आपका पहुंचेगा, टू एम्पियर का करंट ही बी पॉइंट पे पहुंचेगा। अब आगे आपका क्या कह रहा है कि इन दोनों पॉइंट्स के बीच में जो वायर के अंदर आपका दो एम्पियर का करंट है, उसके अंदर आपका जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो है आपका पॉइंट फाइव वोल्ट। तो इसका मतलब यहां पे देखो, मान लीजिए यहां पे आपने प्लस साइन ले लिया और यहां पे आपने ले लिया माइनस का साइन, ठीक है। यहां पे आपने लिख दिया भाई पॉइंट फाइव वोल्ट है आपका, इतना आपका पोटेंशियल डिफरेंस है। अब इसके बाद में आपको क्या कैलकुलेट करना है, इसका रेजिस्टेंस क्या होगा ये हमें यहां पे कैलकुलेट करना है। तो आपको क्या करना है, जब भी आप बोर्ड के एग्जाम में बैठते हो, देखो अगर आप नीट के एग्जाम में बैठते हो तो वहां पे तो आपको कुछ नहीं करना होता, बस क्वेश्चन की सेंस लगाइए और आपका आंसर आ जाएगा सीधा, ठीक है। लेकिन जब आप बोर्ड के एग्जाम में बैठोगे तो आपको क्या करना होता है, आपको एक डायग्राम बनाना होता है कि क्या आपका गिवन है, उसका डायग्राम बनाइए, फिर उसके बाद में आपको लिखना होता है गिवन। तो यहां पे गिवन आपका क्या क्या है, गिवन है भाई आपका वोल्टेज, पोटेंशियल डिफरेंस कितना आपका गिवन है, पॉइंट फाइव वोल्ट आपका ये गिवन है। फिर आपको करंट गिवन है कितना, टू एम्पियर का करंट है। ये दोनों चीजें आपको गिवन है, ठीक है। अब इसके बाद में टू फाइंड आउट, क्या आपको फाइंड आउट करना है? तो फाइंड आउट आपको क्या करना है यहाँ पे, रेजिस्टेंस आपको फाइंड आउट करना है कि रेजिस्टेंस आपका कितना होगा, ठीक है। अब यहां से हम स्टार्ट करते हैं इसका सॉल्यूशन। तो सॉल्यूशन आपका कैसे आ जाएगा, देखो सॉल्यूशन का मतलब आपको निकालना है आर की वैल्यू, ठीक है। अब उससे पहले अगर आप इसको ऐसे ही अटेम्प्ट कर रहे हो, इसको अटेम्प्ट करने का भी एक सेंस होता है। कैसे? जैसे कि अगर आपने एग्जामिनर को बताया कि भाई हमें क्या-क्या गिवन था, इस गिवन पैरामीटर का मतलब यही है कि हमें गिवन था एक वोल्टेज, हमें गिवन था एक करंट, ठीक है। हमें निकालना क्या था, हमें निकालना था रेजिस्टेंस, और कैसे निकाला उसके लिए हम यहां पे आपका आते हैं। तो ये आपका निकालते हैं हम सॉल्यूशन। तो हमें पता है कि ओम्स लॉ आपका क्या बताता है भाई, V equal to I into R, ये आपका बताता है, ठीक है। अब जब आपका गिवन ना हो कि टेम्परेचर चेंज हो रहा है, ठीक है, अगर आपका ये चीज गिवन नहीं है भाई टेम्परेचर आपका बढ़ रहा है या फिर टेम्परेचर आपका घट रहा है, ठीक है, अगर इस चीज के बारे में क्लियर नहीं है तो हमें क्या करना है, हम अपनी तरफ से मान लेते हैं कि टेम्परेचर इज कांस्टेंट, क्योंकि ये लॉ कब वैलिड है, जब आपका टेम्परेचर कांस्टेंट होगा तभी आपका ये लॉ वैलिड होगा। तो इसका मतलब V equal to I R हमने मान लिया, ये आपका क्या है, कांस्टेंट टेम्परेचर पे है। तो अब यहां से आपको निकालना क्या है, आर की वैल्यू निकालनी है। It is equal to V divided by I. अब यहां से V आपका कितना गिवन है, 0.5 वोल्ट, यानी कि वन बाई टू आपको गिवन है। और फिर उसके बाद में करंट आपका कितना गिवन है, 2, तो इसको भी हम लिख सकते हैं भाई आपका 2, ठीक है। तो यहां से आपका क्या हो जाएगा, it is equal to one by four, और इसको हम क्या लिखेंगे, zero point two five ohm, ये आपका आ जाएगा इसमें आंसर, ठीक है। बिल्कुल सीधा सा आपका क्वेश्चन था, सीधा आपका डायरेक्ट आपका लिया। अब यहां पे देखो <clears throat> आपने क्या क्या एज्यूम किया, आपने एज्यूम किया, यहां पे अजम्पशन मैं आपको बता देता हूं। अजम्पशन यानी कि आपने मान लिया, क्या क्या माना आपने एजम्पशन में, ठीक है। अजम्पशन आपने मान लिया टेम्परेचर आपका क्या है यहां पे, कांस्टेंट है, ठीक है। उसके बाद में आपने इस डेरिवेशन से रेजिस्टेंस को निकाला है। तो अजम्पशन आप इसमें पहले भी लिख सकते हैं। तो अगर किसी क्वेश्चन के अंदर गिवन नहीं होगा तो हम वहां पे मान लेंगे कि टेम्परेचर आपका क्या है, कांस्टेंट है, यानी कि जब तक गिवन ना हो तब तक चीजें आपकी कांस्टेंट रहेंगी, और जैसे ही आपका गिवन होगा तब हमें उस कंडीशन के हिसाब से चलना पड़ेगा। तो यह था आपका फर्स्ट क्वेश्चन। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन के अंदर आपका देखिए क्या कह रहा है कि एक सिंपल सर्किट है आपका, उसके अंदर 24 वोल्ट की बैटरी है, उसके अंदर आपकी कितनी बैटरी है, 24 वोल्ट की, और एक रजिस्टर लगाया हुआ है। रजिस्टर आपको मैंने बताया, रजिस्टर एलिमेंट का नाम है और रेजिस्टेंस उसकी प्रॉपर्टी होती है। तो रजिस्टर किसका नाम होता है, एलिमेंट का नाम। यहां पे आपको क्या गिवन है, एक आपकी बैटरी गिवन है, ये आपकी हो गई बैटरी, और ये बैटरी आपकी कितनी है, 24 वोल्ट की आपकी बैटरी गिवन है। और यहाँ पे आपका क्या कनेक्टेड है, एक आपका रजिस्टर कनेक्टेड है, तो यहाँ से आपका एक कनेक्ट हो जाएगा रजिस्टर। ये आपका रजिस्टर हुआ, और इसको कहाँ पे आपका कनेक्ट किया गया है, इसको कनेक्ट किया है आपका इस बैटरी के साथ में। और इस रजिस्टर की वैल्यू भी आपको गिवन है, वो आपकी कितनी है, 60 ओम, ये आपको गिवन है। ठीक है, तो इसका मतलब गिवन आपका क्या क्या हुआ, गिवन इसके अंदर हुआ आपका एक तो आपका रेजिस्टेंस कितना है आपका 60 ओम का आपका रेजिस्टेंस होगा, और 24 वोल्ट की आपकी क्या कनेक्टेड है, वोल्ट बैटरी आपकी कनेक्टेड है, यानी कि वोल्टेज आपको गिवन है। अब निकालना क्या है यहाँ पे, to find out, to find out क्या निकालना है आपको, यहाँ पे आपको निकालना है भाई करंट आपका कितना होगा, ये आपको निकालना है। तो यहाँ से हमें निकालना है करंट की वैल्यू, ये चीज आपको देखनी है। अब यहाँ पे और आपको क्या गिवन है, <clears throat> यहाँ पे गिवन है the resistance of connecting wire is negligible. अब देखो जरा, ये रेजिस्टेंस तो आपका यहाँ से और यहाँ तक ही है, बाकी की जो आपकी वायर्स बची उसको हम बोलते हैं कौन सी वायर्स, यानी कि ये जो आपको नजर आ रही है इसको बोलते हैं आपका कनेक्टिंग वायर्स, यानी कि जिन वायर्स के थ्रू आपका रजिस्टर बैटरी से कनेक्ट किया गया है वो, तो इनको बोलते हैं आपकी कौन सी वायर्स होंगी, ये कनेक्टिंग वायर्स आपकी हो जाएँगी। और क्या कह रहा है कि इसका जो रेजिस्टेंस है वो आपका नेग्लिजिबल है, यानी कि गिवन आपका क्या है, connecting wire resistance, connecting wires resistance it is equal to zero, ये आपको गिवन है। देखो जरा, जब हम कनेक्टिंग वायर्स की बात करते हैं तो कनेक्टिंग वायर जिसके थ्रू आपका करंट जा रहा है उसका भी कुछ ना कुछ क्या रहेगा, रेजिस्टेंस आपका रहेगा, है ना। तो वो रेजिस्टेंस ये कहना चाह रहा है कि वो रेजिस्टेंस आपको कंसीडर नहीं करना, सिर्फ आपको कौन सा रेजिस्टेंस कंसीडर करना है, 60 ओम का रेजिस्टेंस कंसीडर करना है। इसका मतलब यहाँ पे रेजिस्टेंस जो आपका ये आपका रिप्रेजेंट किया हुआ कनेक्टिंग वायर्स, इनका रेजिस्टेंस क्या है आपका, जीरो रेजिस्टेंस है। ठीक है, यानी कि सिंपल हम क्या कहें, इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि भाई ये आपका एक रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है, और यहाँ पे आपने कितनी वोल्टेज अप्लाई की हुई है, 24 वोल्ट, और इसकी वैल्यू आपकी 60 ओम है। और यहाँ पे आपको क्या बताना है, करंट आपको बताना है। तो अगर इस टाइप का आपका सर्किट आ जाता है तो आप उसको सिंपली ऐसे भी समझ सकते हैं, और जब आपको एग्जामिनर को दिखाना होता है तो उसको आप ये पूरा ड्रॉ करके बताएँगे कि इसके अंदर ऐसी ऐसी चीजें आपको गिवन है और ये आपको निकालना है। तो अब इसका जरा सॉल्यूशन देखते हैं। इसके सॉल्यूशन के अंदर आपका क्या आएगा, देखो according to Ohm's law, Ohm's law आपका क्या बताता है कि V it is equal to I R. अब क्योंकि टेम्परेचर के बारे में यहाँ पे भी नहीं कह रहा, तो टेम्परेचर हम क्या लेंगे, कांस्टेंट लेंगे। ठीक है, तो टेम्परेचर आपका क्या है, at temperature equal to कांस्टेंट, ये आपका तब वैलिड है। तो यहाँ पे आपको क्या निकालना है, आई की वैल्यू निकालनी है, V divided by R. तो ये आपका क्या हो जाएगा, V की वैल्यू यहाँ पे कितनी गिवन है, 24, ठीक है, और रेजिस्टेंस आपका कितना गिवन है, 60। तो यहाँ से कितना आ जाएगा जरा देखिए, 24 डिवाइडेड बाई 60, ये आपका 2 बाई 5 आ गया, यानी कि इसका मतलब कितना हो गया, 0.4 एम्पियर। इतना आपका करंट इस सर्किट के थ्रू फ्लो करेगा, यानी कि ये करंट कितना होगा, इतना होगा, ठीक है। यानी कि इस 60 ओम के थ्रू कितना रेजिस्टेंस यहाँ पे जा रहा है, ये वाला करंट, ये आपका सॉरी कितना करंट आपका है, ये आपका है 0.4 एम्पियर, ठीक है। ये आपका हुआ नेक्स्ट क्वेश्चन। अब उससे अगले क्वेश्चन में आपका देखते हैं।